T20 विश्व कप में भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच सुपर एट का महत्वपूर्ण मुकाबला सोमवार को है और इस मैच को जीतने के लिए दोनों टीमें अपना सर्वस्व झोंकने का प्रयास करेंगी। भारतीय टीम अगर यह मुकाबला जीतती है तो सेमीफाइनल के लिए सीधे क्वालिफाई कर जाएगी। दूसरी तरफ ऑस्ट्रेलियाई टीम अगर यह मुकाबला हार जाती है और दूसरी तरफ अफगानिस्तान की टीम बांग्लादेश को पराजित कर देती है तो ऑस्ट्रेलिया के लिए सफर T20 विश्व कप 2024 का यही समाप्त हो जाएगा। तो ऑस्ट्रेलिया की टीम भी पूरा जोर लगाने जा रही है। तो भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच जो अब तक मुकाबले हुए हैं, अगर हम इतिहास को देखें तो रिकॉर्ड्स बुक में क्या-क्या दर्ज है, आंकड़े क्या कहते हैं, किसका पलड़ा भारी है, आज उसी पर चर्चा करूंगा। नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज बाइस्कोप और मैं हूं राकेश रंजन। सोमवार को भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच T20 विश्व कप में सुपर एट का मुकाबला है और इस मुकाबले के बाद ही तय होगा कि ग्रुप वन से कौन-कौन सी टीमें सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई करेंगी। दोनों ही टीमें इस मैच को जीतने को बेताब है। ऑस्ट्रेलियाई टीम के लिए यहां पर करो या मरो वाली स्थिति आ गई है, मतलब उन्हें हर हाल में जीत चाहिए। तो दूसरी तरफ भारतीय टीम है जो वनडे वर्ल्ड कप में के फाइनल में मिली हार का हिसाब चुकता करने को बेताब है। तो अगर हम रिकॉर्ड्स की बात करें तो आपको बता दें कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच अब तक 31 T20 इंटरनेशनल मुकाबले हुए हैं और इसमें से 19 मैच भारत ने जीते हैं, जबकि ऑस्ट्रेलिया ने 11 मैच जीते हैं और एक मैच का परिणाम नहीं आया है। इसका मतलब कि T20 इंटरनेशनल में भारत का रिकॉर्ड ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ बेहतर है और भारत जो है अगर रिकॉर्ड के लिहाज से देखें तो इस मुकाबले में फेवरेट भी हो जाएगी। अब अगर हम बात करें कि T20 विश्व कप में दोनों का जो मुकाबला अब तक हुआ है वो कैसा रहा है, तो आपको बता दें कि भारत और ऑस्ट्रेलिया की टीमें T20 विश्व कप में अब तक 5 मुकाबले खेली हैं, जिसमें से 3 मुकाबले भारत ने जीते हैं और 2 मुकाबला ऑस्ट्रेलिया के नाम रहा है। मतलब T20 world cup में भी अपर हैंड भारत का ही है। जो पहला मुकाबला भारत और ऑस्ट्रेलिया का हुआ था वो हुआ था 2007 T20 world cup में, जो कि पहला T20 विश्व कप था और उसमें भारत ने ऑस्ट्रेलिया को शिकस्त दी थी।
लेकिन उसके बाद 2010 और 2012 में ऑस्ट्रेलियाई टीम ने भारतीय टीम को शिकस्त दी, लेकिन फिर 2014 और 2016 में भारतीय टीम ने ऑस्ट्रेलिया को पटकनी दी। तो अब आठ साल बाद मुकाबला होने जा रहा है, क्योंकि बीच में जितने भी टी ट्वेंटी के वर्ल्ड कप हुए उसमें भारत और ऑस्ट्रेलिया का मैच जो है वो हुआ ही नहीं। क्रिकेट में अब सबसे बड़ी राइवलरी की जब बात होती है तो भारत और पाकिस्तान की बात नहीं होती। अब भारत और ऑस्ट्रेलिया का जो मुकाबला है वो सबसे ज्यादा जो है आपको माना जाता है कि रोचक मुकाबला होगा, और मुकाबला नहीं होगा वो घमासान होगा। तो इसीलिए इस मुकाबले की सभी जो है वो प्रतीक्षा करते हैं। तो आठ साल बाद जो है वो अवसर आया है जब भारत और ऑस्ट्रेलिया की टीमें टी ट्वेंटी विश्व कप में आमने सामने होने जा रही हैं। अब अगर हम दोनों टीम के बैटर्स की बात करते हैं कि किस बैटर ने सबसे ज्यादा रन बनाए हैं, किस बॉलर ने सबसे ज्यादा विकेट लिए हैं जब भारत और ऑस्ट्रेलिया की टीमें टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में भिड़ी हैं, तो आपको बता दूं कि जो सबसे ज्यादा रन भारत ऑस्ट्रेलिया मुकाबले में टी ट्वेंटी इंटरनेशनल की मैं बात कर रहा हूं, virat kohli ने बनाए हैं। virat kohli ने 22 मैच ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेले हैं और उसमें सात सौ चौरानवे रन जो है उन्होंने बनाए हैं। और खास बात यह कि ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ virat kohli का स्ट्राइक रेट भी जबरदस्त है, एक सौ तैंतालीस दशमलव आठ चार। तो भारतीय टीम चाहेगी कि विराट का जो रिकॉर्ड रहा है ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, वो जब मुकाबला हो रहा है सोमवार को भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच, तो उसमें भी देखने को मिले। इस लिस्ट में अगर हम ऑस्ट्रेलिया की तरफ से सबसे ज्यादा रन बनाने वाले बैटर की बात करें जो प्रेजेंट टीम में हैं, तो वो हैं glenmaxwell. glenmaxwell destructive batter हैं। अब तक 21 मैचों में भारत के खिलाफ पांच सौ चौवन रन बना चुके हैं और इनका स्ट्राइक रेट तो डेढ़ सौ से ऊपर का है, इनफैक्ट एक सौ बावन के आसपास का है। इसके बाद रोहित शर्मा का नाम आता है प्रेजेंट लॉट में इंडियन कैप्टन का, जिन्होंने 22 मैचों में तीन सौ बिरानवे रन जो है वो बनाए हैं और उनका स्ट्राइक रेट एक सौ उनतालीस दशमलव पांच शून्य का है। suryakumar yadav ठीक अपने कप्तान के पीछे हैं प्रेजेंट टीम में, जिन्होंने 8 मैचों में दो सौ उनसठ रन ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ बनाए हैं और उनका स्ट्राइक रेट एक सौ सत्तर दशमलव तीन नौ। तो सूर्या किस तरह का प्रदर्शन करते हैं ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ इस T20 World Cup में सोमवार को होने वाले मुकाबले में, उस पर भी बहुत कुछ निर्भर रहने वाला है। हार्दिक पांड्या ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 12 मैचों में 208 रन बनाए हैं। ट्रेविस हेड भारत के लिए सबसे खतरनाक खिलाड़ी, क्योंकि ये वो बैटर है जिसने भारत को वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में अपने प्रदर्शन से पराजित किया। फिर उसने जो वनडे का वर्ल्ड कप हुआ जो भारत में ही हो रहा था, वहां अपने प्रदर्शन से भारतीय टीम को पराजित किया। तो ट्रेविस हेड पर नजर रखने की जरूरत है। उन्होंने भारत के खिलाफ 7 मैचों में एक सौ उनासी रन बनाए हैं और उनका स्ट्राइक रेट जो है वो 142 का है। टिम डेविड हैं जिन्होंने कि 8 मैचों में 166 रन बनाए हैं। मैथ्यू वेड 16 मैचों में 487 रन, जो ऑस्ट्रेलिया के विकेटकीपर है मैथ्यू वेड, उन पर भी भारतीय टीम को नजर रखने की जरूरत है। तो यह है बल्लेबाजों के रिकॉर्ड्स जिनके बारे में मैंने आपको बताया। अब गेंदबाजों की बात कर लेते हैं। तो भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच जो मुकाबले हुए हैं T20 इंटरनेशनल में, उसमें सबसे ज्यादा विकेट लेने की अगर बात है तो वो जो रिकॉर्ड है वो है बूम बूम बुमराह के नाम। बुमराह ने 13 मैचों में 16 विकेट लिए हैं ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ। अक्षर पटेल ने 14 विकेट लिए हैं ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 8 T20 इंटरनेशनल में। और ऑस्ट्रेलिया की तरफ से adam zampa जो हैं वो सबसे सफल बॉलर रहे हैं प्रेजेंट लॉट में, जिन्होंने कि 15 मैचों में भारत के खिलाफ 12 विकेट लिए हैं। रविंद्र जडेजा ने भी ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 10 मैचों में 8 विकेट लिए हैं। तो यह है भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच जो अब तक मुकाबले हुए हैं उसका रिकॉर्ड, जिसमें कि सबसे ज्यादा रन virat kohli ने बनाए हैं और सबसे ज्यादा विकेट जो है वो jasprit bumrah ने लिए हैं। अगर हम हाईएस्ट टोटल की बात करें कि जब भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच मुकाबला हुआ है तो किसी टीम ने सबसे ज्यादा रन बनाए हैं तो वो कौन सी टीम है, तो आपको बता दूं कि जो हाईएस्ट टोटल का रिकॉर्ड है वो भी भारत के नाम है, 235 रन 4 विकेट के नुकसान पर। इसी 2023 में तिरुवनंतपुरम में भारत ने ये स्कोर बनाया था। और लोएस्ट टोटल का जो अनवांटेड रिकॉर्ड होता है वो भी भारत के ही नाम है। 74 रनों पर भारतीय टीम ढेर हो गई थी 2008 में मेलबर्न में। तो ये हैं भारत और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ कुछ रिकॉर्ड्स। मुझे लगता है कि ये जो रिकॉर्ड अगर आप देखते हैं तो उसमें भारतीय टीम का पलड़ा थोड़ा सा भारी दिखता है और मुझे लगता है कि जब सोमवार को भारत और ऑस्ट्रेलिया की टीमें आपस में भिड़ेंगी तो ये रिकॉर्ड्स ही आगे बढ़ें और भारतीय टीम एक और जीत ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ हासिल करे। टीम India को हमारी ढेरों शुभकामनाएं। अभी आपसे अनुमति चाहूंगा।
इजाजत दें, नमस्कार।